पी टू, जी टू यानि प्रो पीपल, प्रो एक्टिव और गुड गवर्नेंस ये वो हपियार है जिससे अब उन बाबूओं पर वार होगा जो या तो आलस में या फिर किसी लालच में फाइले दबा कर बैठ जाते ऐसे बाबूओं की मोदी सरकार में एक खैर नहीं होगी साफ लबजों में कहें तो लेट लतीफी दिखाने वाले बाबूओं के सुधरने के दिन आ गए दरसल सरकार की निगाह ऐसे बाबूओं पर काफी वक्त से थी और अब इनहीं बाबूओं की एक लिस्ट तयार की जा रही है सरकार इस लिस्ट का इस्तिमाल उस वक्त करेगी जब इनके अप्रेजल का वक्त आएगा यानि जब प्रमोशन या वेतन व्रधी का वक्त होगा बाबूओं की इसी पफॉर्मेंस के आधार पर अब मोधी सरकार उनका अप्रेजल करेगी सरकार ऐसे बाबूओं की लिस्ट भी तयार कर रही है जो बीते सालों से मलाईदार पदो पर आसीन है और मौच काट रहे है ब्रष्ट बाबूओं की कारस्तानी का पता आधार के जरिये लगाया जा रहा है हाल ही में मोधी सरकार ने ब्रष्ट बाबूओं और अधिकारियों को पासपोर्ट जारी करने पर भी रोक लगा दी थी चार सालों से प्रधान मंत्री की कोशिश यही रही है कि लोग सरकार से जुनें भी और ये महसूस भी करें कि वो हमेशा उनके साथ ही खड़ी है